हम इस समय नागपुर महाराष्ट्र के बेसा में मौजूद है और हमारे साथ में आईसीजे के उम्मीदवार है। आइए इनसे बात करते हैं। सर, आप BNA24 News channel की स्क्रीन पर हमारे दर्शकों को और भारतवर्ष के लोगों को क्या संदेश देना चाहोगे?
नमस्कार, सबसे पहले तो मैं आपका नमस्कार करता हूँ। मेरा नाम शिव कटारी, अखिल भारतीय परिवार पार्टी मध्य नागपुर से मध्य नागपुर से हूँ, अखिल भारतीय परिवार पार्टी की ओर से। चुनाव लड़ने का मुख्य उद्देश्य मेरा ऐसा है कि मैं जन जन की सेवा जन जन की सेवा करना चाहता हूँ और अखिल भारतीय परिवार पार्टी की ओर से जो सहयोग मिला है, विशेष करके आनंद शर्मा सर की ओर से जो हमको हमको सहयोग मिला हुआ है, उसके लिए मैं सबसे पहले आनंद शर्मा सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि उन्होंने हर कदम पे हमारा साथ दिया है, सहयोग किया हुआ है। अ, ऐसा कोई विषय नहीं है, ऐसा कोई जहाँ पे जहाँ पे हमको डाउट्स आता है वहाँ पे डाउट्स नहीं क्लियर क्लियर किया हो या हमारे से हमारे समझ के चलो कि हमारी परछाई की तरह उन्होंने रह के हमारा साथ दिया हुआ है। यहाँ तक कि आज हम इस लक्ष्य पे पहुँचे तो उसका सबसे श्रेय किसी को देना चाहे तो हम आनंद शर्मा सर को देना चाहेंगे। और रही बात अखिल भारतीय परिवार पार्टी में राजनीतिक करियर में, तो राजनीतिक करियर में मेरा ये एंट्री आनंद शर्मा सर ने ही करा है और मैं प्रजा के, के लिए बहुत अच्छी सेवा करना चाहूँगा। और दूसरी चीज़ ऐसा है सर कि जो गवर्नमेंट अभी महाराष्ट्र गवर्नमेंट है, जो लाड़की बहन योजना के अंतर्गत में हज़ार दो हज़ार रुपये बांट रही है। हमारा विषय ऐसा है कि हम अगर सत्ता में आते हैं, अखिल भारतीय परिवार पार्टी की ओर से लोग हमें हमको जिता के देते हैं, तो हम हमारा एक उद्देश्य है कि हम लोगों के कर्जे माफ़ कर सकें। और साथ में हम दक्षिण जैसे मध्य नागपुर का है, मध्य नागपुर को पर्यावरण की दृष्टि से भी एक चीज़ देना चाहेंगे, हर घर एक पारिजात। यानी मध्य नागपुर में अगर कोई व्यक्ति आता है तो विशेष करके मध्य नागपुर में अगर मध्य नागपुर में अगर उसकी एंट्री होती है तो पारिजात का वृक्ष उसको हर घर देखने को मिलेगा। ये ऐसा एक छोटा सा संकल्प भी है। और जैसे ट्रैफिक की समस्या है, ट्रैफिक के लिए अंडरग्राउंड पासेस बनाना, फिर उसके उड़ान पुल वगैरह बनाना, वो सब चीज़ों को भी लेकर हमारा ध्यान केंद्रित है। और जो विशेष करके सरकार जो है हमको ये जो ग्रुप डी की जॉब्स है, ग्रुप डी की जॉब जो है बहुत सारी प्राइवेट में चले गई है, तो हमारा उद्देश्य कि ये भी रहेगा कि जो प्राइवेट में जॉब चले गई है उसको रिटर्न से हम लोग उसको ग्रुप डी में प्रवेश करवाया जा सके, क्योंकि इसमें नुकसान किसका है, इसमें नुकसान जो होता है आम जनता का होता है, जो दस हज़ार पंद्रह हज़ार की जॉब पे करती है। एक्चुअली में अगर वो गवर्नमेंट में ग्रुप डी से एंट्री करते हैं वो, तो कम से कम उनका तीस से चालीस हज़ार का पे आउट होता है। तो यहाँ पे ठेकेदारी में जाती है, ठेकेदार तो अच्छा कमाता है, पंद्रह से बीस हज़ार रुपये ऊपर की मलाई खा लेता है, लेकिन जो काम करने वाला श्रमिक है वो बेचारा बहुत परेशान होता है। ऐसी नाना प्रकार की बहुत सारी समस्या है मध्य नागपुर के अंदर में, जिसको हम वर्णित करने जाए तो यहाँ पे हमको समय कम पड़ जाएगा। सुबह शाम तक के अगर गिनते जाएंगे ना तो भी हमको एक हफ्ता कम पड़ जाएगा बोलने के लिए सर।
अभी आप पे पार्टी ने अपना भरोसा दिखाया, आपको उम्मीदवार बनाया। यहाँ की जो जनता है, काफ़ी देखने में आ रहा है कि यहाँ पे हालात ख़राब दिख रहे हैं, रास्ते बराबर नहीं है। इसको लेकर आप और आपकी पार्टी का अगला कदम क्या होगा?
सर, इसके लिए मैं एक बात बोलना चाहूँगा। आपने जो रस्तों की बात किया हुआ है, रस्तों का ऐसा समस्या है कि बारिश के टाइम में सीमेंट की सड़कें होने की वजह से लोग पानी जाने के लिए जगह नहीं मिल पाता है। तो हम लोग एक कदम उठाएँगे कि उस व्यवस्था को सुचारू रूप से क्या करना चाहिए। हो सकता है कि कुछ कैनलिंग का प्रोग्राम किया जाए, रेन हार्वेस्टिंग के प्रोग्राम किया जाए, ऐसा कुछ विचार रहेगा।
देखने में आया है कि जहाँ पर लोग की हालत ख़राब थी, जहाँ पर कर्जे को लेकर लोग परेशान थे, उस वक़्त यही पार्टी ने एक ऐसा कदम उठाया। इसके अंदर आपका क्या योगदान रहा आप बताएँ।
हाँ सर, कर्जा मुक्ति अभियान जो है नागपुर के अंदर में जब से जुड़ा हूँ, मैं भी जुड़ा हूँ और अन्य लोग भी जुड़े हैं, तो सर इसमें कार्य प्रगति बहुत है। इसके अंदर में हमको कलेक्टर ऑफिस से भी काफ़ी सारा सहयोग मिलता है, जाते हैं तो वो लोग हमको अच्छा रिस्पांस देते हैं। वहाँ से हमको लेटर्स वगैरह भी इशू करते हैं। बहुत सारे लोग गए हैं, उनको भी लेटर इशू हुआ है कलेक्टर ऑफिस से, देवेंद्र फडणवीस जी से, या कहो कहो कि हमको जो महाराष्ट्र के सीएम वगैरह उनसे भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस वगैरह मिला हुआ है। हमारी काफ़ी आगे की तैयारी हो चुकी है। हम लोगों से यही अपील करेंगे कि आप हमारे साथ में आइए, जुड़िए और अखिल भारतीय परिवार पार्टी एवं कर्जा मुक्ति अभियान को समर्थन करिए। जिस प्रकार से आपका प्यार मिला है, आपका समर्थन मिला है, ये बहुत अच्छा समर्थन हमको मिला है, काफ़ी अच्छा सहयोग मिला हुआ है। और इसको जो लीड कर रहे टीम आनंद शर्मा सर करके है, तो उन्होंने भी काफ़ी अच्छा उन रिस्पांस वगैरह किया हुआ है। तो मैं सबसे आपसे गुजारिश करता हूँ कि अखिल भारतीय परिवार पार्टी, हमारा चुनाव चिन्ह केटली और मेरा नाम शिव कटारी, तो आप हमारा सहयोग करिए। इतना कहते हुए मैं अपने दो शब्दों को विराम देना चाहता हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
मैं BNA24 News channel से रिपोर्टर फ़हीम अहमद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भीम।